हेलो शेफ,
हाय, नमस्कार।
नमस्कार शेफ। तो शेफ पहले तो मुबारक आपके जो नई आपने बुक रिलीज़ की है नवरात्रि फूड फेस्टिवल। तो सभी को बहुत खुशी हुई आपने इतने अच्छे टॉपिक के ऊपर बुक लिखी। इंडिया में इस तरह की बुक है ही नहीं, ये आपकी फर्स्ट बुक है। तो उसके लिए आपको बहुत बहुत मुबारक हो।
Thank you so much.
नवरात्रि की इतनी अच्छी डिशेज़ और इतनी वैरायटी भी नवरात्रि में बन सकती है।
Yes, thank you so much.
तो शेफ़ आप बताइए ये बुक के बारे में बताइए पहले तो। ये ये आपको इंस्पिरेशन कहाँ से मिली, कैसे मिली और आपने कैसे इसको बुक को लिखा, आप क्या किया आपने?
ये जो बुक है जब मैं कॉलेज में प्रैक्टिकल जो है बनाती थी, प्रैक्टिकल फ़ाइल में बनाती थी, तो उसमें जो है जिस तरीके से मैं रेसिपी लिखती थी, तो उस तरीके से जब मैंने यूट्यूब चैनल अपना जब ओपन किया और अपना जो रेसिपी मैं उसमें बनाई, मेरी फिर नवरात्रि की जो है वो दिव्या चैनल पे ही प्रोग्राम आया। उसके बाद फिर मैंने सोचा कि मैं क्यों ना एक अपनी खुद की एक बुक भी लिख सकती हूँ। जैसी मैं रेसिपी जो लिखती थी उसमें प्रैक्टिकल फ़ाइल में, तो उसी तरीके से फिर जो है मैंने अपनी जो है बुक लिखना शुरू करी।
तो इस बुक को आपने तभी से तो इसको कितना टाइम हो गया बुक को लिखे?
बुक को जो टाइम हो गया वो हो गया एक साल।
मतलब एक साल पहले आप लिख चुके थे।
हाँ, एक साल पहले मैं लिख चुकी थी, बट छपवाने का मैं सोच रही थी, एक टाइम नहीं मिल रहा था, थोड़ा बिज़ी थी। ये नहीं कि मैंने सिर्फ नवरात्रि की लिखी है, मेरी और भी जो है रेसिपी जो है वो मैंने लिखी है। अब एक-एक करके जो है वो मैं छपवाऊँगी।
तो इतना टाइम आपको कैसे मिल जाता है?
इतना टाइम बस टाइम मैनेजमेंट टाइम मैनेजमेंट में जो है
ये तो खैर हमने काफ़ी लोगों से सुना हुआ है, काफ़ी जगह से सुना हुआ कि आपका टाइम मैनेजमेंट बहुत, आप टाइम मैनेजमेंट में बहुत अच्छे हो। ये तो सब जगह मशहूर है, पूरी इंडिया में लोग जानते हैं कि आप टाइम मैनेजमेंट में बहुत अच्छे हो।
हाँ जी, thank you.
तो और बताइए शेफ अपने कुछ बचपन का किस्सा, ये सब जो आपके साथ हुआ, ये आप शेफ बनने के लिए कैसे प्रेरित हुए, कहाँ से हुआ, क्या हुआ, कैसे बचपन का कोई किस्सा सुनाइए हमें।
बचपन का तो इतने किस्से हैं जो ख़त्म ही नहीं होंगे। बचपन में खाने बनाने का शौक तो था ही मुझे, तो बचपन से ही मुझे मतलब कुछ बनाना, कुछ भी जैसे रोटी बनानी, छोटे-छोटे जो आते बर्तन खिलौने, वो मैं खरीदती थी।
हम्म।
चूल्हा, गैस ये सब, उसमें पहले बेलन से बेलना ये सब ऐसे। उसके बाद फिर मैंने जो है अपनी जो डिश बनाने की मैं सोचती थी कि कुछ बनाऊँ, आलू काटते हुए मम्मी को देखा तो आलू की सब्जी बनाऊँ ऐसे कुछ, तो मम्मी तो मना ही करते थे कि नहीं अभी नहीं बनाना, अभी कुछ नहीं जो है करना।
हम्म।
पर एक पड़ोस में जो है वो एक आंटी थी, उनके घर पे जाके मैंने चुपके से उनसे सीखी कि आप मुझे सिखाओगे कि कैसे बनती है सब्ज़ी?
तो वहाँ से आपकी शुरुआत हुई।
वहाँ से क्योंकि उनके कोई बच्चे भी नहीं थे, तो उनके पास मैं जाती थी खेलने के लिए, वो अकेले वैसे ही रहते थे, तो मम्मी ने अलाउड कर रखा था चल आंटी के बच्चे नहीं है तो तुम चले जाया करो।
अच्छा।
तो फिर मैं चली जाती थी, फिर मैंने एक बार आंटी से मतलब रिक्वेस्ट की कि आप मुझे प्लीज़ वो सिखाओगे, मम्मी तो है नहीं, मम्मा गए हुए थे अपना जॉब पे, तो फिर मैंने जो है अपना सब्ज़ी चुपके से सीखी थी और फर्स्ट टाइम जो उनसे सीखी थी आलू की सब्ज़ी।
हम्म। तो कैसी बनी थी वो?
उनसे जब सीखी वो टेस्टी बनी थी, पर फिर सेकंड टाइम जो है वो मैंने खुद बनाई अपने घर पे।
हम्म। अच्छा, तो वही जब अपने घर पे बनाई तो आपके मदर ने आपको कहा नहीं कि ये कहाँ से सीखी या कैसे वो, क्योंकि आप कह रहे हो कि वो तो बनाने नहीं देते थे आपको।
हाँ, तो वो मैंने जब मम्मा गए हुए थे अपना बाहर अपने ऑफ़िस अपने गए हुए थे जॉब पर, तो उसके बाद जब वो घर पर आए तो वो देखा कि सब्ज़ी बनी हुई है। तो फिर उन्होंने पूछा ये सब्ज़ी कैसे बनी, कहाँ से आई? उनको ये लगा कहीं बाहर से कहीं से आई है सब्ज़ी। तो फिर मैंने बोला नहीं ये तो मैंने खुद बनाई है।
तो खुश हुए होंगे कि डांट पड़ी?
वो पहले तो डाँट पड़ी थी कि बनाई कैसे और कहीं तेरा हाथ तो नहीं जल गया और गैस तो नहीं खुला रह गया, कभी आग लग जाती पीछे से ये सब।
तो फिर खुश हुए?
तो मैंने बोला नहीं कुछ नहीं, मैंने सिलेंडर यहाँ से वो खोला, यहाँ से ऑन करा मैंने ऐसे करके।
अच्छा, काफी छोटे थे आप जो ऐसे बता रहे थे आप।
हाँ। हाँ, और सिलेंडर क्योंकि मम्मा उस टाइम पे जो है मेरी होएगी ये 7-8 साल की।
कितनी उम्र रही होगी आपकी? अच्छा, इतनी छोटी उम्र में आपने आलू की सब्जी बना ली।
हाँ, 8 साल की 8 साल की शायद मैं होंगी, उस टाइम पर।
अच्छा,
पर आलू जब काटते हुए मेरा मेरी खुद की उँगली भी कटी थी मेरी।
मतलब पहली सब्जी। अच्छा, तो जो पहली मतलब आपकी जो रेसिपी थी वो आलू की सब्जी थी।
आलू की सब्ज़ी <laughs> सिर्फ़ आलू और टमाटर।
तो कैसी बनी थी वो?
वो बनी अच्छी थी, टेस्टी बनी थी डाला।
आपके मदर ने फिर तारीफ करी खा के या कुछ कहा या मना किया कि नहीं?
हाँ, उन्होंने जब तारीफ़ करी कि हाँ, ये टेस्टी बनी है, आलू की सब्ज़ी, फिर सिर्फ़ मैंने आलू और प्याज़, टमाटर ही डाला था, ना लहसुन डाला, ना अदरक, क्योंकि उस टाइम पे जो है मम्मा जो है लहसुन अदरक सिलबट्टे पे पीसते थे, वो मुझे आता नहीं था। जो सिलबट्टा होता था ना, उसमें पीसते थे।
अच्छा। हाँ।
उस टाइम पे मिक्सी थी ही नहीं घर में, तो इसलिए।
अच्छा, तो शेफ सुना है आपकी लाइफ बचपन में काफी आप अ, मुश्किलों से गुजरे हो, काफी दिक्कतों का सामना किया है, उनके बारे में कुछ बताइए।
हाँ, उसके बारे में यही
मतलब जैसे आज हम आपकी लाइफ देखते हैं, रॉयल लाइफ और गाड़ियां और सब आगे पीछे, तो ये इस तरह की लाइफ नहीं थी आपकी।
नहीं, उस तरीके से नहीं थी, काफ़ी अलग थी। मैं खुद भी मतलब सोचती हूँ कभी-कभार कि मैं पहले कहाँ थी और अब मैं कहाँ हूँ।
तो कैसी थी बचपन की लाइफ, क्या था, क्या दिक्कतें आ, आ, आ रही थी उस वक्त आपको?
उसमें ये कि जैसे मैंने स्टडी जो है आफ्टर मैरिज के बाद जो है मैंने स्टडी भी करी है।
तो वहाँ स्टडी का, चलो स्टडी का बताइए, स्टडी का कैसे था, था कि एट्थ क्लास में आपको डॉगी ने काट लिया तो उसके प- कारण आप एग्जाम वगैरह नहीं दे पाए थे ऐसा कुछ?
हाँ, डॉगी ने मेरा काटा था, यहाँ मेरा निशान भी है।
मगर फिर भी अच्छा, तो वो स्कूल वालों ने, आप इतने ब्रिलियंट थे कि स्कूल वालों ने आपको वैसे ही प्रमोट कर दिया था।
हाँ, वैसे ही प्रमोट उन्होंने कर दिया था मुझे।
तो टेंथ में भी आपकी स्टडी छूटने वाली थी, क्या हुआ था?
10th में तो अ, मैंने एग्ज़ाम दिए थे, फाइनल एग्ज़ाम दे दिए थे मैंने।
हम्म।
उस टाइम पे मम्मी की जो है तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, 10th class में।
ओके।
वो बस एग्ज़ाम देकर हटी थी मैं, तो बस वही शुक्र था कि चलो एक 10th के एग्ज़ाम तो हो गए हैं।
हम्म। हम्म।
फिर उस टाइम पे मम्मी की हालत जो है इतनी तबीयत ख़राब थी कि वो हॉस्पिटल में एडमिट थे 3 मंथ तक।
तो फिर उसके बाद फिर आपने पढ़ाई छोड़ दी थी उसके बाद, टेंथ के बाद?
सोचा यही था कि मैं छोड़ दूँ, कि मैं नहीं कर पाऊँगी।
फिर? हम्म।
बट फिर अ, 3 मंथ के बाद जब मम्मा जब घर पे आए तो उन्होंने बोला नहीं स्टडी मत छोड़।
हम्म। तो फिर तब तो पैसों की भी दिक्कत थी ना, तो स्टडी का कैसे किया फिर, कहाँ से पैसों का?
स्टडी यही कि गवर्नमेंट स्कूल से ही जो है मैंने करी थी और मेरे जो टीचर्स थे वो भी काफ़ी सपोर्टिव थे, उन्होंने काफ़ी जो है हेल्प करी।
हम्म। उन्होंने काफी हेल्प सपोर्ट करा, बुक्स वगैरह वो वही दे देते होते थे?
हाँ, बुक उन्होंने ही मुझे दी थी फिर।
मतलब आपके पास बुक्स खरीदने के भी पैसे नहीं होते थे?
हाँ, बुक खरीदने के भी नहीं थे, तो उन्होंने मुझे जो है बुक भी दी थी कि आप मतलब आप पढ़ने में ठीक हो तो अब आपकी कंडीशन हम जान सकते हैं, तो कोई बात नहीं, आपको अगर पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हैं।
मतलब इतनी। अच्छा। हम्म।
और इस यहाँ तक कि उन्होंने परमिशन भी दे दी थी कि अगर आपको आने का टाइम ना मिले स्कूल में आने का, तो सिर्फ़ आप एग्ज़ाम देने आ जाइए और अपने नोट्स वगैरह ही ले लीजिए।
तो ये प्लस टू तक फिर आप अ, पढ़ते रहे?
हाँ, प्लस 2 तक फिर मैंने पढ़ा और काफ़ी मुश्किल भी हुआ प्लस 2 में।
फिर प्लस टू के बाद फिर प्लस टू के बाद फिर कैसे, मतलब आगे पढ़ने का कैसे नहीं हुआ, क्या हुआ था आपके साथ?
क्योंकि अ, डे बाय डे जो है मम्मी की जो कंडीशन है वो मतलब डाउन हो रही थी, तो उनको मतलब ध्यान भी रखना था।
तो घर का घर का खर्च फिर क्या?
घर का भी क्योंकि फिर मम्मी तो घर बैठ गए थे, काम नहीं था जो जाते थे।
पापा भी बीमार रहते थे आपके?
फिर पापा भी का भी ऐसी था, वो भी बीमार रहते थे, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ अ, ये कभी जा रहे हैं, कभी नहीं जा रहे।
बीमार रहते थे। हम्म।
तो इस तरीके से फिर वो पापा की भी जो है नौकरी जो है छूट गई थी, क्योंकि बार-बार बीमार होने से काफ़ी जो है दिक्कत फिर हमारा मकान भी जो है वो भी बिक गया था फिर हमारा।
हम्म। अच्छा, मतलब इतनी दिक्कत।
हाँ, क्योंकि मकान भी हमारा मतलब इसलिए बिका था कि इलाज के लिए, कि मतलब इलाज करवा सके, तो इसलिए।
हम्म। हम्म।
और हम तीनों बहन-भाई थे वो छोटे थे अ, ब्रदर थे वो अपना जो है अ, वो भी अपना रात को जैसे जो करते हैं ना वेटर का काम, वो भी वो अपना करते थे और फिर उस उसमें जो खर्चा होता था वो सब उसमें करते थे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो इस तरीके से फिर मम्मी का भी ध्यान रखना था, तो इसलिए फिर स्टडी जो है वो मैंने छोड़ दी थी।
हम्म हम्म हम्म। हम्म, ओके। तो फिर अ, उसके बाद फिर स्टडी आपके जो, जैसे आप कहते हैं कि शेफ बनना है, शेफ बनना था बचपन से आपका शौक था।
वो फिर मैं घर पे ही जो है खाना मतलब बनाती थी।
मतलब आपने आपने आगे स्टडी नहीं कर पाए तो, मगर आपने शेफ बनने का सपना नहीं छोड़ा कभी?
हाँ, वो मैंने नहीं छोड़ा था, मैंने सोचा था कि चलो कोई नहीं दुनिया के सामने शेफ़ नहीं बन सकती बट घर में तो बन सकती हूँ ना, तो घर में मैं अलग-अलग डिश जो है वो मैं बनाती थी।
हम्म। हम्म।
और वो नई-नई रेसिपी जैसे खाना खज़ाना मैंने देख लिया, फूड फूड चैनल आता था, वो मैं देखती थी, तो उसपे फिर कुछ ना कुछ बनाया घर पे ही।
हम्म कुछ ना कुछ बनाते रहते थे।
कुछ ना कुछ मतलब सस्ती चीज़ में ही, क्योंकि पैसे होते नहीं थे कि जो चीज़ हमने घर में ही जो बनाना है, घर में जो सब्ज़ी बनानी है वही मैं जो है उसमें उन्हीं पैसों में उसका बनाती थी।
हाँ। तो मसाल हम्म। तो इतनी आपको नॉलेज है मसालों की, आप कोई भी इंडियन मसाला जो है आपसे पूछ लो, आपको सब नॉलेज है।
हाँ।
तो आपके पास पैसे तो थे नहीं, मसालों की नॉलेज बस नॉलेज नॉलेज से आपका इतना बढ़ गया।
नहीं, हाँ, मसाले की जो नॉलेज है वो मेरी मम्मा ने मेरे को दी थी, क्योंकि हर मसाले वो खाना अच्छा बनाते थे, उनका भी मन था कि मैं इनको आगे बढ़ाऊँ और आगे बढ़े, पर पैसे के कारण कि मैं नहीं बढ़ पाई बट मसाले जो है वो मम्मा ने सारा सिखा रखा था बट मसाले आते थे।
हम्म। हम्म। पर पैसों की दिक्कत के कारण नहीं बढ़ बढ़ हम्म।
क्योंकि एक मसालों की मार्केट थी, वहाँ पे थोड़ा सस्ते उसमें मसाले मिलते थे, तो वहाँ से हम मसाले लेकर आते थे, चांदनी चौक में।
मतलब मतलब पूरा करते थे, खाना जो बनता था वो सही बनता था पूरा तरीके से।
हाँ, खाना तो पूरे तरीके से बनता था, बट ये ये कि एक स्टडी नहीं कर पाए और फिर जो जैसे पहनना-ओढ़ना अपना, घूमना-फिरना, वो घर पे ही रहते थे।
हम्म। हम्म। वो सब कुछ नहीं कर वो कुछ नहीं कर पाए।
या वो कुछ नहीं कर पाए।
तो फिर अब आपको आज की लाइफ और उस लाइफ में बहुत ज़्यादा फ़र्क
काफ़ी काफ़ी अंतर, काफ़ी बहुत ज़्यादा मतलब फ़र्क है और
पर हमें खुशी है कि फिर भी आप घमंड नहीं है किसी चीज़ का। आप सबको साथ लेके चलते हो, होटल में भी आप अपने जूनियर से बहुत अच्छे से बात करते हो, सब अच्छा सा सुनने में तो यही आया है।
हाँ जी, थैंक यू.
<laughs>
क्योंकि वो तो जो बेसिक नेचर है वो तो वैसी रहेगी।
हम्म।
अब आज मेरी कंडीशन जो है वो ठीक है, जब नहीं थी तो ये नहीं कि हम पहला का जो वक़्त है वो हम अपना भूल जाएँ। उसी से तो हम सब कुछ सीखे और उसी से जो है हम आगे भी बढ़े हैं और जो बेसिक चीज़ थी वो घर में रह के ही मैंने जो सीखा है, नहीं तो आजकल के अगर तुम पे सब कुछ होएगा, हर चीज़ की जो है आपको अ, बेनिफिट्स मिलेंगे तो आप कुछ भी नहीं सीख पाओगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप ये है कि चलो हम तो बाज़ार से खा लेंगे, ये खा लेंगे, घर में क्यों मेहनत करें।
बिल्कुल।
मेहनत कोई भी है, जो गरीब बंदा होता है वो ही मेहनत करता है और वो ही आगे बढ़ जाता है। जैसे अब आजकल के उसमें भी होती है यूट्यूब चैनल से सब देख लेते हैं और वो देख लेते हैं। मैं तो टीवी सीरियल जो देखती थी उसमें जो उन्होंने बनाया संजीव कपूर की रेसिपी जो है
हाँ तो वो अभी तो स्टॉप कर करके देख लेते हैं ना यूट्यूब में कि हाँ ये बनाया रोक लिया, फिर बनाया फिर रोक लिया, या उसी डिश को बार बार देख लिया।
हाँ। रोक लिया।
तो टीवी में तो वो डिश बार बार नहीं आती, वो तो तीस सेकेंड तीस मिनट का एक प्रोग्राम है, उसको आपने फिर कैसे करते थे उसको?
वो बार-बार नहीं आती थी मैंने हाँ। जैसे वो जब आता था, उस टाइम पे मैं नोटबुक जो है अपने लेके बैठ जाती थी, जैसे-जैसे बताया फटाफट उनको मैं लिख लेती थी।
ये पैशन है, ये पैशन, इसको हम पैशन बोलेंगे, यही पैशन है और कुछ पैशन नहीं है।
तो हाँ, और हुँ।
लाइफ में बहुत सारी रेसिपीज हैं जिनके ऊपर हमें बात करनी है। तो धन्यवाद शेफ, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इंटरव्यू हमें देने के लिए।
Thank you so much, have a nice day.
नमस्कार नमस्कार।